ओम श्रीकृष्ण पर्मात्मने नम्हा श्रीमत भागवत कथा दृष्टानत अने रहस्य भरत जी राम जीना दर्शन करवा माटे व्याकूर छे काफलो आगल वत्तो जाई छे वच्चे समय पसार खतो जाई छे अने अहीं भरत जीनी व्याकूर ता वत्ती जाई छे खासकरीने भरत जीना आश्रम मा पहुंचया पछी भरत जी वढ़ूने वढ़ू व्याकूर थे रहा छे भरत जीनो राम प्रेम कोण भर्णवी शके ते वानी नी पोंच नी बहार दिवाज छे परत वाज प्रातक काले फरीती जो आव्या छे आखिरात भरत जी ए पत्रारीने स्पर्श कर्यों ना थे राम दर्शन माटे भरत जीना प्राण तलसे छे भरत जीने निद्रा आवती न थी निंदा अने निद्रा उपर दिजे मिलव नानज भगवान नी भक्ती करी शके शे भरत नी तपस्चरिया जोता भरत जीनो रुदै भराई आवियुँचे अने तेवो बोली उठ्या के भरत जीनो राम प्रेम साचो छे भरत ना दर्शन ए राम दर्शन नू फोल जे भरत द्वाजे घणी सिद्धियो बतावी पन भरत जी आ सिद्धी मा फसाता न थे भरत जी पासे अनेक सिद्धियो आवी पन तेवो तेना थी अलित तरहा जे कारण भरत जीने तो साधन सिद्धी राम पद ने हूं राम चरण मा प्रेम एज साधन अने एज सिद्धी छे रुशियोए भरत ने मान पत्रा आप यूंक हमे तपस्वी छिये पन तमारा जेवो प्रभू प्रेम अमने बढ़ो ना थे चक्रवाक अने चक्वी एक ठेकाने रहता न थे चक्रवाक अने चक्वी ने एक पिंजर मा पूरी राखे तो पन रातना ते ओनों संयोग थतो न थे ते प्रमाने रुषिनी आगना ए पिंजरू छे, सिद्धियो भोग विलासनी सामगरियो ए चक्वी छे, भरत ए चक्रवाक छे, भोग विलासनी सामगरियो ने भरते मन्थी पन स्पर्ष करो न था, जेनो राममा अनुराग थयो छे, तेवा राम अनुरागी ने संसारना रोग जेवा लागेचे वमन करेलां अन्न उपर जेम कोईनु मन जतू नथी तेम आवा बढ़भागियोनु मन संसार सुख तरब जतू नथे रमा विलास राम अनुरागी तजत वमन इवा जन्नु बढ़ भागी जने भक्तिनो रंग लागे तेने संसार ना भोग रोग समान बने चे संसार नी माया ज्यां सुधी लागे चे त्यां सुधी मनुष्य ने भक्तिनो रंग लागतो ना चे भोग ने भक्ति एक ठेकाने रह नहीं लोको समझे छे भक्तिकरवी सेली छे परंतु खरिकर भक्तिकरवी कठोन छे ए स्रीर नू साटू वाडवा जेवी वाद छे शीर साते नत्वर ने वरिये एवुं आपने दागिये छी ये ते साच्यूं छे संसार ना कोई विशय सुख मां मन फसायूं होई तेने भक्तिनो रंग लाग सेने संसार ना विशय सुख नो मन थी पन त्याक करे केने भक्तिनो रंग लागे छे परमात्मा साथे प्रेम करवानों छे मन ने वारंबार समझावानों छे संसार ना भोग पदार्थमा आनद न थी काम एटले को एटले सुख अने आम एटले काचूं काम एटले काचूं सुख एक कामनों स्वरूप छे हिताजीमा भगवाने कयों छे अर्जुन तारो शक्त्रू बहार न थी तारो शक्त्रू तारी अंदर छे काम एट शक्त्रू छे के तमने एम मनावे छे के हूँ तमने सुख आपूँचूं पने सुख साचूं न थी काचूं छे विनाश कारी जे, काम साचु सुख न थे, काम ने रुदय माथी काड़ू, रुदय स्यासन उपरश्री ठाकोर जीने पधरावू, एक सेठ अतो, तेनो पुत्र एशियाना संगमा फसायलो होतो, पिताई कईउ आतारो कुसंग छोड़ी दे, तो तारो वेविशार सारी कर्णिया साथे थाए, उत्र कहे छे पिताजी, पेलना मने कोई सारी कर्णिया मले, पच्छी हूँ एनो संग छोड़ी दों, पिकाजी समझावे छे, के पेली गणिकानो संग छोड़े अवगर खांडान घर मी कर्णिया तेने मलशे क्या थे, आ आपनी कथा छे हूँ, मनुष्यने विशय बोग छोड़वा न थे, औने कहे छे मने भक्ती मां आनन्द मलतो न थे, दोंगरे बापा सरस्वात करे छे, के आनन्द क्या थी मले, भोग बाधक नती, भोगा सत्ती बाधक छे, भोग वासनामा मन फसायों, तो ते इश्वरती दूर जाये छे, भरत नो त्याग उत्तम छे, अष्ट सिद्धियो दासी थैने उभी छे, परन्तु भरत कोई ना साम जोवात कैयार नती, वैराग्य वगर भक्ती रड़े छे, वैराग्य नहोए तो भक्ती शाखाम ले, भरत ने भरत ने तो एक जिच्छा छे, राम ना दर्शन ने, मोहेल आगी लगन तेरे धर्शन अती, भरत ने सिताराम विना चेन पड़तू नती, भोग ना अनेक पदा तो हता चतना भरत जीनू मन तेमा जतू नती, सर्वभोग्य पदार्थोने उपस्तिती होवा चतना जेनू मन तेमा जतू नती, ते साचो भक्त छे, भक्त तो भरत जीनी जेवू मागे छे, जनम जनम रती राम पद यह वर दान ना आन, हरी ही ओग स्ट्राइब दस में उपसी अ करों लादेब लादेश्य ना आना, हरी हो वरोग जनम तेमा जत्याओंग्स